kayakalp decision maker को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।
नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, मैं हूं पंडित एस के तिवारी। आप देख रहे हैं kayakalp decision maker. दोस्तों, आज हम बात करेंगे आर्द्रा नक्षत्र के बारे में। आर्द्रा नक्षत्र में जन्मे व्यक्ति किस प्रकार के होते हैं, उनकी खूबियां क्या होती हैं, उनकी आय, उनकी शिक्षा और उनका स्वास्थ्य किस प्रकार से होता है। तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें kayakalp decision maker. दोस्तों, आर्द्रा राहु ग्रह का नक्षत्र है जो मिथुन राशि में आता है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार भगवान शिव शंकर के रुद्र रूप ही आर्द्रा नक्षत्र के अधिपति हैं, जो प्रजापालक हैं। परंतु जब उग्र होते हैं तो कुछ न कुछ विनाशकारी अथवा प्रलयंकारी घटनाएं अवश्य होती हैं। आर्द्रा नक्षत्र के प्रबल प्रभाव में आने वाले जातक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। इसके चारों चरणों पर मिथुन का स्पष्ट प्रभाव देखने को मिलता है। सूर्य जब आर्द्रा नक्षत्र में होते हैं तब पृथ्वी राजस्वला होती है और इसे पुनीत काल में कामाख्या तीर्थ में अम्बुबाची पर्व का आयोजन किया जाता है। यह नक्षत्र उत्तर दिशा का स्वामी है। आर्द्रा के प्रथम चरण व चौथे चरण का स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं, तो दूसरे और तीसरे चरण के स्वामी शनिदेव हैं। भारत में आमतौर पर जून माह के तृतीय सप्ताह में आर्द्रा नक्षत्र का उदय होता है। सामान्य तौर पर 21 जून को सूर्य आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश करते हैं। आर्द्रा को कृषक कार्य करने वाले लोगों का सहयोगी नक्षत्र माना जाता है। आर्द्रा का सामान्य अर्थ नमी होता है, जो धरती पर जीवन के लिए जरूरी है। यह आकाश में मणि के समान दिखाई देता है। वामन पुराण के अनुसार नक्षत्र पुरुष भगवान विष्णु के केशों में आर्द्रा नक्षत्र का निवास है। महाभारत के शांति पर्व के अनुसार जगत को तपाने वाले सूर्य और अग्नि व चंद्रमा की जो किरणें प्रकाशित होती हैं, सब जगत नियंता के केस हैं। यही कारण है कि आर्द्रा नक्षत्र को जीवनदायी कहा जाता है। इसी नक्षत्र के पुण्य योग में संपूर्ण उत्तर भारत के राज्यों में खीर और आम खाने की और साथ ही जामुन खाने की परंपरा है। कृषि कार्य की शुरुआत इसी नक्षत्र में होने के कारण यह नक्षत्र सर्वाधिक लोकप्रिय नक्षत्र है। दोस्तों, इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले लोगों पर आजीवन बुध और राहु ग्रह का प्रभाव संयुक्त रूप से देखने को मिलता है। राहु का प्रभाव इन्हें राजनीति की ओर लेकर जाता है और इनके प्रति दूसरों में आकर्षण विकसित करता है। अध्ययन में रुचि अधिक और किताबों से विशेष लगाव आपकी पहचान होगी। सदैव ही अपने आसपास की घटनाओं के बारे में जागरूक और व्यापार करने की समझ इनकी महान विशेषता है। ये लोग दूसरों का दिमाग पढ़ लेते हैं, इसलिए इन्हें बहुत आसानी से बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। दूसरों से काम निकलवाने में माहिर इस नक्षत्र में जन्मे लोग अपने निजी स्वार्थ को पूरा करने के लिए नैतिकता को भी छोड़ देते हैं। अब आइए दोस्तों जान लेते हैं आर्द्रा नक्षत्र में जन्मे व्यक्तियों की शिक्षा और आय किस प्रकार से होती है। आपकी शिक्षा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ज्योतिष शास्त्र अथवा मनोविज्ञान से संबंधित हो सकती है।
आप इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग व कंप्यूटर संबंधित काम, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के क्षेत्र, अंग्रेजी अनुवाद, फोटोग्राफी, भौतिकी व गणित का अध्ययन, अनुसंधान एवं शोध कार्य, दर्शन लेखन, उपन्यास लेखन, विष चिकित्सा, औषधि निर्माण, नेत्र व मस्तिष्क रोग निदान, यातायात संचार विभाग, मनोचिकित्सा, गुप्तचर व रहस्य सुलझाना, फास्ट फ़ूड व मादक पदार्थ आदि से जुड़े कार्य करके आजीविका कमा सकते हैं। अब आइए दोस्तों, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में बात करते हैं। आर्द्रा नक्षत्र में जन्मे जातकों का संभव है कि आपका विवाह जरा देर से हो। सुखी विवाहित जीवन हेतु किसी भी प्रकार के वाद विवाद से आपको हमेशा बचना चाहिए, अन्यथा वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आ सकती हैं। नौकरी या व्यवसाय को लेकर आप परिवार से दूर रह सकते हैं। आपका जीवन साथी आपका पूरा ध्यान रखेगा, वह घर के कामकाज में दक्ष और कुशल होगा। अब आइए दोस्तों जानते हैं प्रथम चरण से लेकर चतुर्थ चरण में जन्मे आर्द्रा नक्षत्र के जातकों का व्यवहार किस प्रकार का होता है। सबसे पहले बात करेंगे प्रथम चरण में जन्मे जातकों का। अगर आपका आर्द्रा नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म हुआ है तो इसका स्वामी गुरु है, नवमांश धनु है। यह खोजबीन, भौतिकवाद, प्रसन्नता का द्योतक है। जातक रक्तवर्ण, समशरीर, सुंदर नाक, लंबा चेहरा, घनी तीखी भौहों वाला होता है। वाणी प्रभाव व चातुर्यपूर्ण होती है। जातक के मन में हमेशा संक्षोभ होता है, जिससे दुविधा के कारण कुछ निश्चित नहीं कर पाता है। अतः इस तूफान के निवारण के लिए ध्यान करना चाहिए। अब आइए दोस्तों दूसरे चरण में जन्मे जातकों के बारे में जान लेते हैं। अगर आपका जन्म आर्द्रा नक्षत्र के दूसरे चरण में हुआ है तो इसका स्वामी शनि है, नवमांश मकर है। यह भौतिकवाद, निराशा, कष्ट का द्योतक है। जातक की भौहें सुंदर, बदन गहरा, हल्का कृष्ण वर्ण, छोटा चेहरा, दीर्घ वक्ष, यौन वासना युक्त होता है। यह चरण अत्यधिक भ्रष्टाचार का द्योतक है। आर्द्रा नक्षत्र की ऋणात्मक विशेषता इस चरण में सबसे ज़्यादा होती है, परंतु जातक व्यवहारिक और भौतिकवादी होता है। बुध और शनि शुभ स्थान में हो तो भौतिकता कड़ी मेहनत के बाद बत्तीस वर्ष की उम्र पश्चात प्राप्त होती है, यानी सफलता आपको बत्तीस वर्ष के उम्र के पश्चात ही प्राप्त होगी। अब आइए दोस्तों, अगर आपका जन्म आर्द्रा नक्षत्र के तीसरे चरण में हुआ है तो इसका स्वामी शनि है, नवमांश कुंभ। यह विज्ञान, शोध, प्रोत्साहन, मानसिक गतिविधि का द्योतक है। जातक का बड़ा मुंह, बड़ा वक्ष, मोटी कमर, लंबी भुजा वाला, स्थूल शरीर वाला, कपटी, दुष्ट, उभरी सिराओं वाला, आंखों से मन की बात जानना कठिन होता है। जातक सामाजिक कार्यकर्ता, व्यक्तियों का शरीर रूप से मददगार, कर्मठ, तेज दिमाग वाला व्यक्ति होता है। अब आइए दोस्तों आपके चतुर्थ चरण के बारे में जान लेते हैं। अगर आपका जन्म आर्द्रा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है तो इसका स्वामी गुरु है, नवमांश मीन है। यह संवेदना, अनुकंपा, शांति का द्योतक है। जातक मादक नयन, बाचाल, चौड़ा ललाट, बलिष्ठ शरीर, गुलाबी होंठ, पीले दांत, जुआरी, दुष्ट व निरर्थक प्रलापी होता है। जातक भावुक, हास्यास्पद, दानी, बिना हिचकिचा हिचकिचाहट के दूसरों के धन से मददगार, स्थिर दिमाग वाला, लाभदायक गतिविधियों में संलग्न रहता है।
तो दोस्तों, यह जानकारी थी आर्द्रा नक्षत्र के बारे में कि आर्द्रा नक्षत्र में जन्मे जातक किस प्रकार के होते हैं। जो भी अभी आपको बताया गया है यह एक ज्योतिषी विश्लेषण है। यह ज़रूरी नहीं है कि जो भी आपके बारे में बताया गया है शत प्रतिशत सही हो। अगर आपके जन्म नक्षत्र से संबंधित ग्रह अच्छे ग्रहों के साथ में बैठे होते हैं तो इन बुरे प्रभावों में कमी भी आ जाती है। लेकिन अगर आपके नक्षत्र स्वामी किसी बुरे ग्रह के प्रभाव में आ जाते हैं तो इसमें अधिकता भी हो सकती है। तो दोस्तों, यह था आर्द्रा नक्षत्र के बारे में संपूर्ण विश्लेषण। आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छी लगी हो तो एक वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही जानकारी हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं फिर एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।